तो कैसे हैं आप सब लोग, उम्हीद करता हूं बहतर होंगे, दोस्ते इस question में हमको given है, x, y and mn are the tangents drawn at the end points of the diameter d e of the circle wheel center o, then हमने prove करना है कि यह जो xy है वो parallel है कि इसके mn के, तो यहाँ पर दिको xy एक tangent है और यह हमारा point of contact d, तो यहाँ से यह angle बनाएगा 90 degree, similarly क्या होगा, यह हमारा एक tangent है, और यह point of contact है, तो यहाँ से यह वाला angle हमारा क्या हो जाएगा, 90 degree, तो यहाँ पर एक angle हमको मिल ला है, angle o dx, equal to हमको क्या मिल ला है, angle o en, यह हमको मिल ला है 90 degree each, तो 90 degree मिल ला है दोनों को, दोनों को हमारा, तो यह दोनों हमारे alternate interior angle हो जाएंगे alternate alternate interior angles are equal तो यहां से हमको क्या मिल जाएगा देखो यह दोनों हमारे alternate interior angle का काम कर रहे हैं और यह दोनों equal आ गए तो यहां से हमको पकड़ में आ जाएगा कि जो x, y हो क्या हो जाएगा parallel हो जाएगा m, n की क्योंकि एक z form हो रहा है यहां पर यह दोनों alternate interior angle होगे और यह एक transversal का काम करेगा तो यहां से जो x, y हो किसके parallel आ देगा m, n की है न यह हो जाएगा hence root तो आयों दोस्त आपको question पकड़ में आ गया होगा तो मिलते हैं दोस्त next question में